Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आप में से बहुत सारे लोग जब अपने लिए कोई भी नई या पुरानी Bike खरीदने वाले होते हैं तो बहुत सारे लोगों का मुझे कमेंट आता है। लोग अपना प्रेफरेंस बताते हैं, अपना चॉइस बताते हैं, अपना रिक्वायरमेंट बताते हैं और उसके बाद मुझसे पूछते हैं कुछ Bike में से कि उन्हें उनमें से कौन सी बाइक्स को खरीदना चाहिए। लेकिन मैंने देखा कि बहुत सारे लोग जो Bike का Kerb Weight है, जो Bike का ओवरऑल Weight है, Bike कितना भारी है, इसको लेकर ही बहुत ज़्यादा टेंशन में रहते हैं। लोग अपना जो Height और Weight बताते हैं और उसके बाद पूछते हैं कि क्या इतनी भारी Bike लेना उनके लिए सही होगा। तो आगे इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि ज़्यादा भारी Bike किन लोगों के लिए किन सिचुएशन में प्रॉब्लम्स क्रिएट करती है, आपके लिए कोई भी भारी Bike सूटेबल है कि नहीं है as per your height and weight. आपका जो भी Height है, जो भी Weight है, उसके अकॉर्डिंग आपको कितना भारी Bike लेना चाहिए ये भी आपको बताने वाला हूं, और कौन सी Bike आपके लिए किस सिचुएशन में सूटेबल हो सकती है ये सब मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो को पूरा देखें। तो फ्रेंड्स देखो, Bike का जो Weight है वो कहीं ना कहीं मैटर इसलिए भी करता है क्योंकि जब हम लोग कम सीसी से ज़्यादा सीसी की तरफ बढ़ते हैं तो Bike का जो Weight है उसमें 60 केजी से लेकर 100 केजी का जो Weight का अंतर देखने को मिलता है। जैसे कि Honda Shine SP 125 इसका Weight है 118 KG, Bajaj Pulsar NS 200 weight है एक सौ बावन से एक सौ छप्पन KG, KTM 390 Duke weight है एक सौ सड़सठ KG, Bajaj Dominar 400 weight एक सौ चौरासी से एक सौ सतासी KG, R E Classic 350 weight है एक सौ बानवे से एक सौ छियानवे केजी। तो आप देखो, एक तो सीसी बढ़ने से भी Weight बढ़ता है, लेकिन बहुत हद तक जो Bike की बॉडी है वो किस तरह की है, मेटालिक है या फिर फाइबर बॉडी है, उससे भी Weight पे फर्क पड़ता है। लेकिन यहाँ पे सिंपल सी लॉजिक, तो पहला पॉइंट आप ये दिमाग में डाल लो कि जब आप Bike चाहे जितनी भी भारी हो, आपका Height भले ही कम हो, आपका Weight भी कम हो, लेकिन जब आप नॉर्मल राइडिंग करोगे तो उससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला Bike के Weight से। लेकिन Bike का जो Weight है, जो भारी है, वो मुश्किल तब खड़ी करता है जब आप ट्रैफिक राइडिंग करते हो, सिटी वाला एरिया हो, ज़्यादा भीड़ भाड़ वाला एरिया है, एकदम स्लो मूविंग ट्रैफिक हो, वहां पे जब आप अपने Bike को चलाओगे और अगर Bike भारी है तो हो सकता है कि आपको उस भारी Bike के वजह से प्रॉब्लम्स सामने आ सकते हैं। लेकिन यहाँ पे भी जो आपका जो Weight है वो मैटर बिल्कुल नहीं करता, आप ज़्यादा भारी हो या हल्के हो वो मैटर नहीं करता है, आपका Height बहुत हद तक जो Bike का Weight है उसके साथ जुड़ा हुआ होता है। बहुत सारे लोग का दिक्कत ये आ जाता है कि ज़्यादा भारी वो Bike ले लेते हैं जिसका जो Bike है उसका saddle height ज़्यादा होता है और उनका जो पैर है वो अच्छी तरह से जो रोड पे सही तरीके से नहीं पड़ता। ऐसे में क्या होता है कि जब आप अपने पैरों से अपने भारी Bike को आगे या पीछे मूव करते हो तो बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, कॉर्नरिंग में परेशानी होती है, खास करके जब ज़्यादा लोग, मान लिया आपने एक या दो लोगों को पीछे बैठा रखा है, Bike भारी है और आपका Height कम है, तो यहाँ पे भी परेशानी हो सकती है। तो जो Weight वाला मसला है वो बहुत ज़्यादा जो कम Height वाले लोग होते हैं उनके साथ ही देखने को मिलता है। जिनका Height बेहतर होता है वहाँ पे Weight चाहे Bike का 200 केजी हो, 220 केजी भी हो तो दिक्कत नहीं, क्योंकि पहली बात तो जो चक्के आपको उनसे अपने Bike को चलाना है। दूसरी बात क्या है कि कॉर्नरिंग हो या कोई भी तरह का सिचुएशन हो, वहाँ पे आप किस तरह का एक्सेलेटर ले रहे हो, हैंडलिंग स्टेबिलिटी कैसा, वो बात मैटर करता है। ऐसा नहीं कि आपका जो Bike है उसका Weight मैटर करता है, वो बहुत ही कम सिचुएशन में बहुत ही कम लोगों के साथ मैटर करता है Bike का Weight. तो यहाँ पे सिंपली आपको ये जज करना सबसे बेस्ट तरीका तो यही होता है कि कोई भी Bike, चाहे आपका Height ज़्यादा हो कम हो, Weight ज़्यादा हो कम हो, कोई भी Bike आप लेने वाले हो कम सीसी का ज़्यादा सीसी का, बेस्ट तरीका तो ये है कि अगर आपको शक है, आपने वो Bike पहले कभी नहीं चलाया है तो बेस्ट तरीका होता है कि आप शोरूम पे जाओ और उस Bike का टेस्ट राइड करो। टेस्ट राइड में बहुत सारे लोग बहुत बड़ी गलती करते हैं कि टेस्ट राइड के लिए जब निकलते हैं तो वो एक्सेलरेशन, स्पीड, इन सब चीज़ों को चेक करते हैं कि Bike कैसी भाग रही है, गियर स्मूथ है कि नहीं, ब्रेक है कि नहीं, सही तरीके से लग रहा है कि नहीं। हालांकि इन चीज़ों को आप चेक करो, लेकिन लोग गलती क्या करते हैं कि भीड़ भाड़ वाले इलाके में टेस्ट राइड नहीं करते। अगर आपको भारी होने के वजह से या Height होने की वजह से, और हाँ यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर सीट एडजस्टेबल है तो भी आपको परेशानी कम होगी, लेकिन अगर सीट एडजस्टेबल नहीं है और आपको परेशानी हो रही है तो आप टेस्ट राइडिंग करो भीड़ भाड़ वाले इलाके में, खुद से बैठ के अपने पैरों से Bike को आगे पीछे करके देखो, कॉर्नरिंग वगैरह करके देखो, देखो कि आप कंफर्टेबल हो कि नहीं हो। देखो मैं यहाँ पे कितना भी चीज़ आपको पॉइंट्स बता दूं, लेकिन जब खुद से आप, आप as per your height, as per your weight खुद से ट्राई नहीं करोगे, खुद से टेस्ट राइड नहीं लोगे, तो फिर आप वो जज नहीं कर पाओगे कि वो पर्टिकुलर Bike कितना Weight है, उसके अकॉर्डिंग आपके लिए सूटेबल है कि नहीं है। तो मैं बेस्ट राय देना चाहूँगा कि इससे बचने का बेस्ट तरीका यही होता है कि आप भीड़ भाड़ वाले इलाके में ट्रैफिक राइडिंग करें उस Bike के साथ और फिर खुद से जज कर पाए कि क्या आपके लिए वो Bike कंफर्टेबल है कि नहीं है। तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.